बिहार आज अपना 111वां स्थापना दिवस मनाने जा रहा है। इसको लेकर सभी तरह की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। राज्य के अंदर 22 से 24 मार्च यानी तीन दिनों तक अलग-अलग कार्यक्रम और भव्य समारोह का आयोजन किया गया है। बिहार दिवस को लेकर न सिर्फ यहां बल्कि विदेशों में भी कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं, जिसमें America, Japan, Germany, Britain, Sweden शामिल है। यहाँ बिहारवासी अपने राज्य के स्थापना दिवस कार्यक्रम मनाएंगे। वहीं बिहार दिवस को लेकर राजधानी पटना के गांधी मैदान में श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में, रविंद्र भवन में और बिहार संग्रहालय में अलग-अलग तरह के कार्यक्रम करवाए जाएंगे। इसको लेकर 22 मार्च यानी आज पिचहत्तर हजार सरकारी और प्राइवेट स्कूलों के बच्चे प्रभात फेरी का आयोजन करेंगे। इसके साथ ही आज शाम जावेद अली का भी कार्यक्रम पटना के गांधी मैदान में आयोजित होने वाला है। जानकारी है कि पटना में आयोजित इन तीन दिवसीय बिहार दिवस समारोह में पहले दिन जावेद अली, दूसरे दिन मैथिली ठाकुर और गजल गायक तलत अजीत का कार्यक्रम तय किया गया है। इसके अलावा अंतिम दिन इंडियन आइडल फेम गायक सलमान अली के अलावा दीपाली सहाय और ऐश्वर्य निगम का कार्यक्रम भी तय है। इस बार का बिहार दिवस कार्यक्रम शिक्षा विभाग के तरह से मुख्य रूप से आयोजित कराया जा रहा है। आपको बताते चले कि यूं तो बिहार का इतिहास साढ़े छह हजार साल पुराना है, लेकिन राजनीतिक रूप से 22 मार्च 1912 को बंगाल विभाजन के बाद यह वजूद में आया, जिसके बाद वर्ष 2009 से बिहार दिवस की शुरुआत की गई है। ऐसे में अब आज से तीन दिवसीय बिहार दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जिसमें मुफ्त वाईफाई की सुविधा सहित कई अन्य चीजें भी लोगों को देखने को मिलेगी। बता दें कि जावेद अली और मैथिली ठाकुर बिखेरेंगे सुरों का जलवा। जी हां, इन कलाकारों के लिए परफॉर्मेंस के लिए गांधी मैदान में दो मंच तैयार किए गए हैं। इसके अलावे अलग-अलग विभागों की ओर से पवेलियन भी बनाए गए हैं। 22 मार्च को मुख्य मंच पर सिंगर जावेद अली का कार्यक्रम होगा। उसके बाद 23 मार्च को मैथिली ठाकुर और Indian Idol fame Ashiana band का प्रोग्राम होगा। वहीं 24 मार्च को दीपाली सहाय, ऐश्वर्य निगम और सलमान अली अपनी प्रस्तुति देंगे। बता दें कि वहीं दूसरे मंच पर 22 मार्च को सत्येंद्र कुमार संगीत, 23 मार्च को पटना वुमेन्स कॉलेज और 24 मार्च को रिदम ऑफ बिहार की प्रस्तुति होगी। इसके अलावा श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में रविंद्र भवन में भी आयोजन होंगे। 22 मार्च को रविंद्र भवन में कवि शंभू शिखर और उनकी टीम काव्य पाठ करेंगे। वहीं 23 मार्च को कासिम खुर्शीद और उनकी टीम का मुशायरा होगा, जबकि आखिरी दिन यानी 24 मार्च को लगायिका अंचला कुमारी, अंजना झा और चंदन तिवारी की प्रस्तुति होगी।
इधर कला संस्कृति विभाग की ओर से पटना के मोना सिनेमा हॉल में चुनिंदा फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा। यह आम लोगों के लिए बिल्कुल मुफ्त होगा। पहले आओ और पहले हॉल में प्रवेश पाओ की तर्ज पर अंदर जाने की अनुमति होगी। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार 22 मार्च को दोपहर 12 से 3 बजे के बीच लोटस ब्लूम दिखाया जाएगा। 23 मार्च को दोपहर 12 से 3 बजे समानांतर सिनेमा दिखाई जाएगी, जबकि 24 मार्च को 12 बजे से 3 बजे के बीच लिपस्टिक बॉय फिल्म का प्रसारण होगा।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।